हेलो एवरीवन, मैं अनीता ठाकुर और आज का टॉपिक है हमारा India and the post communist countries. मतलब आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं India का, जैसे ही यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ उसमें से जो 15 कंट्रीज़ एमर्ज हुई थी उन 15 कंट्रीज़ के साथ India का रिलेशन कैसा रहा, ठीक है। तो अब यहाँ पे बताया गया है India जो है उन्होंने बहुत अच्छा रिलेशन जो है वो मेंटेन करा हुआ है। किसके साथ मेंटेन किया हुआ है? जितनी भी Communist Countries जो थी वो एमर्ज हुई थी कब, 1991 के बाद, उन सभी के साथ अच्छा रिलेशन जो है उन्होंने मेंटेन किया हुआ है। लेकिन सबसे अच्छा रिलेशन जो है वो India का किसके साथ है? स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशन जो है वो India और रशिया के बीच में है। क्लियर है? मतलब ये नहीं है कि India ने बाकी वाली जो 14 कंट्रीज़ हैं यूएसएसआर की, जो पहले, अ, 1945 के बाद और नाइनटीन नाइनटीन, 1991 से पहले जो इकट्ठी नेशंस थी 14 इंक्लूडिंग रशिया अगर बोलें तो 15, तो उनके साथ भी रिलेशन अच्छा है, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा रिलेशन जो है वो रशिया के साथ मेंटेन किया हुआ है। अब यहाँ पे बताया गया है India का रिलेशन जो है वो रशिया के साथ बहुत इम्पोर्टेंट माना जाता है, क्योंकि India की फॉरेन पॉलिसी जो है वो भी कहीं ना कहीं रशिया के साथ मिलती जुलती है और रशिया के साथ उसने अच्छे रिलेशंस मेंटेन किए हैं। उसी के बेसिस पर हम लोग ये देख सकते हैं कि वो हर एक सिचुएशन में एक दूसरे के साथ देखने को मिलते हैं। और India और रशियन रिलेशंस जो हैं वो कहीं ना कहीं इतने स्ट्रॉन्ग हैं, या हम लोग बोल सकते हैं कि ये स्टार्टिंग ऑनवर्ड्स अगर हम लोग बात करें तो ये स्टार्टिंग से ही इनकी हिस्ट्री जो है वो किस, मतलब अगर हम लोग बात करें तो इनका बीच का जो बाउंड है, जो मतलब एक कनेक्शन है, कनेक्टिविटी क्या है, it's a connecti-, connectivity of trust, मतलब ये एक दूसरे पर विश्वास के थ्रू जो है वो बंधे हुए हैं और कहीं ना कहीं इनका कॉमन इंटरेस्ट है। मतलब इनका जो, इनकी कई बार जो डिमांड्स होती हैं या इनका जो सोचने का तरीका है वो सिमिलर है, जिसकी वजह से ये दोनों जो है वो एक दूसरे के साथ सिमिलर मतलब बॉन्डिंग है इनकी, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। और एक और चीज़ इनकी मैच करती है वो क्या, पॉपुलर परसेप्शंस, मतलब इनकी जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है कहीं ना कहीं वो भी इनकी सिमिलर ही है, ठीक है। और जैसे यहाँ पे बताया गया कुछ परसेप्शन, अ, कुछ इंस्टेंसेस दिए गए हैं इंडियन हीरोज़ के बारे में, जैसे राज कपूर से लेकर अमिताभ बच्चन तक वगैरह वगैरह जो हो गए, उनके हाउस होल्ड नेम्स जो हैं, मतलब जो घर के नाम हैं वो भी इवन रशिया में ही, रशिया से रिलेटेड ही हैं। और यहाँ पर हम लोगों ने मो-, बहुत सारी चीज़ें ऐसे देखी, जैसे हिंदी मूवीज़ हो गई तो उनके सॉन्ग जो हैं हमारे नेशन में तो मतलब पॉपुलर होते ही हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं उनके बीच के जो सीन्स कैप्चर करे जाते हैं, उनकी पॉपुलैरिटी जो है वो कहीं ना कहीं रशिया से बिलोंग करते हैं। मैक्सिमम हम लोग कुछ ऐसे मूवीज़ देखते हैं जिसमें उनका आधा व्यू जो है वो रशिया से या अदर नेशन से बिलोंग किया जाता है, वहाँ से लिया जाता है। ठीक है? दूसरा पॉइंट यहाँ पे बताया गया है India और रशिया के बीच में किस तरह की एक मतलब रिलेशनशिप है। India और रशिया का जो रिलेशनशिप है, उनकी विज़न जो है वो भी सिमिलर है, मतलब उनका सोचने का तरीका जो है वो भी सिमिलर है। वो किसमें बिलीव करते हैं? बिलीव्ड इन मल्टीपोलर वर्ल्ड। किसमें बिलीव करते हैं वो? मल्टीपोलर वर्ल्ड में बिलीव करते हैं। मल्टीपोलर का मतलब क्या होता है बच्चे? Multi means more than two countries और टू नेशंस, ठीक है। और पोलर तो आप लोगों को पहले ऑलरेडी बता चुकी हूँ फर्स्ट चैप्टर में, पोल्स कहा जाता है जिनको। उनका कहने का मतलब ये है कि जितने भी नेशंस हैं कहाँ पर वर्ल्ड में, अगर 195 नेशंस हैं तो वो 195 नेशंस जो हैं they all are independent, they have their own government, they have their own constitution, ठीक है। उनका खुद का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, उनके खुद की गवर्नमेंट होनी चाहिए और वो सभी इंडिपेंडेंट होने चाहिए। उनकी वर्किंग में किसी भी तरह की कोई भी बाधा नहीं होनी चाहिए, कोई अनदर मतलब एम्पायर जो है उनको कंट्रोल ना करे, ये उनका मानना था, ठीक है। और यहाँ पर मल्टीपोलर वर्ल्ड को थोड़ा सा और डिस्क्रिप्शन में मतलब थोड़ा और एक्सपैंड करके बताया गया है कि मल्टीपोलर वर्ल्ड को हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये एक ऐसा ऑर्डर होता है जिसमें हम लोग देखते हैं बहुत सारी पॉलिटिकल पावर्स जो हैं वो क्या करती हैं, इकट्ठे सर्वाइव करती हैं, मतलब कोएग्जिस्ट करती हैं। जितनी भी डिसीजन मेकिंग होती है वो इक्वली उनको लेनी पड़ती है, जितने भी कन्फ्लिक्ट्स होते हैं उनको पीसफुली मतलब रिजाइड करना पड़ता है। अगर हम लोग बात करें मल्टीपोलर वर्ल्ड की इन सिंपल सेंस तो हम लोग बात कर सकते हैं कि कोएग्जिस्ट करना, साथ मिलकर रहना। किसको साथ मिलकर रहना बच्चे? सेवरल पार्ट्स, मतलब बहुत सारी नेशंस, बहुत सारी कंट्रीज, बहुत सारी पार्ट्स जो हैं वो एक इंटरनेशनल सिस्टम फॉर्म करेंगी जिसमें क्या क्या होगा, कलेक्टिव सिक्योरिटी होगी। जैसे मान लीजिए अगर पाकिस्तान ने India पे अटैक किया तो रशियन आर्मी जो है वो India को सपोर्ट करेगी और कुछ और कम, मतलब नेशंस जो हैं वो भी इनको सपोर्ट करेंगे, ठीक है। कलेक्टिव सिक्योरिटी का मतलब ये भी हो गया और बहुत सारे इसके मतलब आते हैं। और उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया है, नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया, जैसे ये देखो यहाँ पे बताया गया है कि अगर एक कंट्री के ऊपर अटैक होता है या उसको डराया धमकाया जाता है तो बाकी वाली नेशन जो है वो क्या कर सकते हैं, कलेक्टिव रिस्पॉन्स जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे अगर आप लोगों को याद हो जो 2019 में 14 फेब को पुलवामा अटैक हुआ था, जो कि जिसमें 40 प्लस सीआरपीएफ जवान जो थे उनकी मतलब उनको बॉम्ब के थ्रू मतलब किया गया था। तो उससे हम लोगों ने देखा कितनी ज़्यादा लॉस ऑफ लाइफ जो है वो देखने को मिला था हम लोगों को, जिससे कि ये जो इशू था उसमें कलेक्टिव रिस्पॉन्स देने की बात करी गई। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने भी कुछ ऐसे डिसीजंस लिए जो कहीं ना कहीं इंडिया के वेलफेयर के लिए थे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया कि ये जो थर्ड वर्ल्ड मतलब हम लोग बात कर रहे हैं, एक मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, तो उसमें ये बताया जाता है ग्रेटर रीजनलिज्म जो है उसको इन्हांस किया जाता है कि निगोसिएशंस के थ्रू क्या किया जाए, इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं मतलब 195 नेशंस जो हैं अगर उनमें कोई भी कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है किसी भी नेशन के साथ, जैसे इंडिया और पाकिस्तान का चल रहा है अगर, या इंडिया और चाइना का हो जाता है, तो हम लोगों को क्या करना है, उन्हें पीसफुली निगोसिएशंस के थ्रू सेटल करना है। That means बातचीत के थ्रू, थ्रू डिस्कशन थ्रू हम लोग बोल सकते हैं ओपनली अगर हम लोग बातचीत करेंगे, पीसफुली अगर हम लोग उस उन मुद्दों के ऊपर डिस्कशन करेंगे, उन पॉइंट्स के ऊपर, उन इश्यूज़ के को डिस्कस करेंगे, तो I think जो हमें बेस्ट रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे। कन्फ्लिक्ट जो है वो वायलेशन नहीं काज करेगा, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़ बताई गई है कि ये जो मल्टीपोलर वर्ल्ड होगा वो क्या करेगा, एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी फॉर्म करेगा, जिसमें सभी कंट्रीज़ जो हैं वो क्या कर सकती हैं, अपनी खुद की एक पॉलिसी फॉर्म करेंगी जिससे उसका मन है तो वो उसी नेशन के साथ रिलेशंस जो हैं वो अच्छे रिलेशंस मेंटेन कर सकता है, जिस तरह का ट्रेड चाहता हो वो उस तरह से ट्रेड भी कर सकता है। जैसे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, जैसे जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं, अगर इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो कौन सी बॉडीज़ जो हैं वो उन इश्यूज़ को डिस्कस करेंगी। तो I think यहाँ पर ये बताया गया है, यहाँ पे ये बता बताया जा रहा है इस बुक के अकॉर्डिंगली कि डिसीजन मेकिंग जो है ये उन बॉडीज़ के थ्रू होनी चाहिए जिनसे हमारे वर्ल्ड का क्या हो, बेनिफिट हो, प्रॉफिट हो, और साथ में यूनाइटेड नेशन को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना चाहिए हम लोगों को। स्ट्रेंथन का मतलब उसे और ज़्यादा मजबूत करना चाहिए, उसे डेमोक्रेटाइज्ड बनाना चाहिए, मतलब जहाँ पर हर किसी को राइट है वो क्या कर सकता है, अपना ओपिनियन दे सकता है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो प्रोवाइड कर सकता है, अपना मतलब जो भी आइडिया होगा इस किसी भी इशू को मतलब सेटल करने का तो वो यहाँ पर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में अपनी बात को सामने रख सकता है। और यूनाइटेड नेशंस को ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, इस नेशन को ऑटोनोमस बनाना है मतलब इन ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको इतनी पावर दी जानी चाहिए जिससे कि वो किसी भी नेशन के लिए एक बेटर डिसीजन जो है वो फॉर्म कर सके। क्लियर है? Then उसके बाद बताया गया है कि 2001 में एक जो इंडो रशियन स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट हुआ था, उस एग्रीमेंट में देखा गया, कौन से एग्रीमेंट की बात कर रही हूँ? इंडो रशियन स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट कब हुआ था? 2001 में हुआ था। उसमें देखा गया 80 से ज़्यादा एग्रीमेंट्स जो थे, बायलैटरल का मतलब क्या होता है? बाय का मतलब होता बच्चे टू, तो यहाँ पर टू नेशंस कौन से हैं? India और रशिया जो हैं, इन दोनों के बीच में 80 से भी ज़्यादा एग्रीमेंट्स जो थे वो साइन हो चुके थे। कब साइन हो चुके थे? 2001 में, ठीक है। और ये जो इश्यूज थे, सॉरी ये जो एग्रीमेंट्स थे, ये जो ट्रीटीज़ हुई थी इनके बीच में, कॉन्ट्रैक्ट हुए थे, ये अलग-अलग इनकी अलग-अलग मतलब इंटरेस्ट थे और अलग-अलग तरह के प्रॉफिट जो थे ये प्रोवाइड कर रहे थे। क्लियर है? Then उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया, थर्ड पॉइंट जो है उसमें ये बताया गया कि India जो है वो इस रिलेशनशिप से क्या कर रहा है। फोर्थ पॉइंट सॉरी, इस आ, मतलब India जो है वो क्या कर रहा है, रशिया और India के रिलेशनशिप से बेनिफिट भी मतलब आ, उसको गेन हो रहा है। लाइक कौन कौन से इश्यूज से रिलेटेड उसको मतलब रशिया से हेल्प मिल रही है India को, लाइक इशू ऑफ कश्मीर और टेररिज्म जो कि कश्मीर में चल रहा है, या फिर ये जो कश्मीरीज जो हैं जो मतलब जितनी भी जिस तरह की भी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करती हैं, कहीं ना कहीं रशिया India की यहाँ पे फुल सपोर्ट जो है वो India को फुल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। एनर्जी सप्लाई में रशिया जो है वो India को फुल सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। इंफॉर्मेशन शेयरिंग में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी India की सपोर्ट जो है वो कौन कर रहा है, उसका बेस्ट फ्रेंड जिसको रशिया कहा जाता है, जिसके साथ उसके स्ट्रॉन्गर हम लोग बोल सकते हैं रिलेशंस जो हैं वो अभी तक मेंटेन है। इंटरनेशनल टेररिज्म मतलब जितनी भी इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू टेररिज्म जो है उसको शेयर करने के लिए रशिया जो है वो क्या करता है, India की हेल्प करता है। और इससे India को क्या हो रहा है, India को प्रॉफिट अर्न हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया, रशिया जो है वो क्या करता है, चाइना के India के साथ रिलेशंस जो है वो भी बैलेंस करवा रहा है और रशिया जो है, रशिया को भी बेनिफिट हो रहा है जी, सिर्फ India को ही रशिया से बेनिफिट नहीं मिल रहा है, रशिया भी India से कुछ ना कुछ प्रॉफिट जो है वो अर्न कर रहा है। अब यहाँ पे रशिया को कौन-कौन से प्रॉफिट प्रॉफिट्स जो हैं वो अर्न हो रहे हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है India क्या है, India second largest arms market है। India क्या है, सेकेंड लार्जेस्ट आर्म्स मार्केट है, मतलब हथियार बनाने का बाज़ार है, जहाँ से रशिया क्या करता है, बहुत सारे वेपन्स जो हैं, बहुत सारे आर्म्स जो हैं वो क्या करता है, यहाँ से लेकर अपने नेशन में जाता है। उसके बाद इंडियन मिलिट्री जो है उसको बहुत ज़्यादा हार्डवेयर की जो सपोर्ट है वो रशिया से मिल रही है, जिससे कि वो अपना प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। अगर हम लोग बात करें ऑयल इंपोर्ट्स की, तो वो भी कहीं ना कहीं रशिया जो है वो एक इम्पोर्टेंट हम लोग बोल सकते हैं, इम्पोर्टेंट प्लेस यहाँ पर प्ले करता है। तो यहाँ पर बताया गया है India और रशिया ने एक दूसरे की, जब India में ऑयल क्राइसिस चल रहे थे तो रशिया ने ऑयल असिस्टेंट जो था वो प्रोवाइड किया था। That means जब India में तेल को लेकर कमी चल रही थी उस टाइम पर क्या किया गया था, रशिया ने India को ऑयल क्राइसिस से भी बाहर निकालना था। That means oil production का कुछ पार्ट जो था वो India को प्रोवाइड किया था, जिससे कि India जो है फर्दर स्टैंड ले सके। और India जो है वो क्या करता है, इंक्रीज़ करता है अपनी एनर्जी सप्लाई को, जिससे कि वो कहीं ना कहीं हम लोग ये बोल सकते हैं कहीं ना कहीं वो मतलब प्रॉफिट अर्न कर रहा है, ठीक है। सो आगे नेक्स्ट है आप लोगों का। अब ये दोनों जो है India और आ, क्या बोलते हैं इसको, रशिया जो है, ये दोनों अच्छे रिलेशन इन्होंने मेंटेन कर रहे रखे हैं। किसके बेसिस पर, एक साइंटिफिक इनका जो मतलब साइंस के जितने प्रोजेक्ट्स होते हैं तो उसमें भी कहीं ना कहीं ये दोनों जो हैं वो क्या करते हैं, कोलैबोरेशन में वर्क करते हैं, जिससे हम लोग ये बोल सकते हैं कि साइंस के फील्ड में भी इन्होंने इकट्ठे वर्किंग करी, जिससे कि इनके रिलेशंस जो हैं वो और ज़्यादा मेंटेन हो गए और वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इनका एक अलग ही प्लेस है। अगर हम लोग बात करें इंडो पाक वार की 1971 की जो हुई थी, तो उसमें भी रशिया ने India की हेल्प करी थी और India को क्राइसिस के टाइम पर उसने मतलब बहुत फाइनेंशियली भी और साथ में बहुत ज़्यादा हम लोग बोल सकते हैं मिलिट्री असिस्टेंट जो था वो भी प्रोवाइड करा था, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया, न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट्स जो हैं उसमें भी इंडिया हेल्प करता है। इंडस्ट्री की स्पेस की अगर बात हो तो भी इंडिया उसको प्रोवाइड करता है, मतलब India को स्पेस, मतलब स्पेस के लिए जितनी भी इंडस्ट्रीज़ इस्टेब्लिश करनी हो या सेट करनी हो तो उसमें भी कहीं ना कहीं जो हेल्प है वो रशिया उनको प्रोवाइड करता है, ठीक है। और उसके बाद ये हर एक तरह की मतलब सिचुएशन को इकट्ठे टैकल करते हैं। अब थोड़ी सी एक फ्लैशबैक है उसको बता देती हूँ मैं कि इनके इकोनॉमिक रिलेशंस कैसे हैं यूएसए सॉरी रशिया और इंडिया के बीच में। अब यहाँ पे बताया गया है सोवियत यूनियन जो है वो पब्लिक सेक्टर कंपनीज जो हैं उनको भी असिस्टेंट प्रोवाइड किया था जब वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी को फेस कर रहे थे, और साथ ही साथ टेक्निकल असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया था, मतलब मशीनरी जो थी उसमें भी हेल्प प्रोवाइड करी थी, चाहे वो स्टील प्लांट हो जो कि कहाँ कहाँ पर लगाए गए हैं, बिहार भिलाई में, बोकारो में, विशाखापत्तनम, और मशीनरी प्लांट्स जो थे वो कहाँ कहाँ जैसे कौन कौन से हैं यहाँ पर, जैसे उन्होंने बताया Bharat heavy electricals limited etcetera, ठीक है। और सोवियत यूनियन जो थी उन्होंने इंडियन करेंसी को भी एक्सेप्टेंस दी हुई है, वहाँ पर इंडियन करेंसी से भी ट्रेड किया जा सकता है, ठीक है। और उसको यहाँ पे ये बताया गया है कि इंडिया जो है क्या कर सकती है, फॉरेन एक्सचेंज भी रशिया के साथ कर सकती है। पॉलिटिकल इनका किस तरह का रिलेशन है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में अगर हम लोग बात करें तो सोवियत यूनियन जो है मतलब रशिया जिसको कहा जाता है वो इंडिया की पोजीशन जो कि कश्मीर मुद्दे को लेकर है तो उसको भी सपोर्ट करता है। ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि कश्मीर में जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन प्रॉब्लम से रिलेटेड रशिया जो है ऑलवेज किसको मतलब सपोर्ट करता है, इंडिया को, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे बताया गया है जितने भी मेजर कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, स्पेशली अगर हम लोग, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ नाइनटीन सेवेंटी वन की पाकिस्तान वार हो तो उसमें भी सोवियत यूनियन जो थी मतलब रशिया जो था उसने किसकी हेल्प करी थी, इनडायरेक्टली इंडिया की हेल्प प्रोवाइड करी थी। और अगर हम लोग मिलिट्री बेसिस की बात करें तो इंडिया जो है उसने बहुत सारे मिलिट्री हार्डवेयर जो हैं वो कहाँ से गेन करे हैं? सोवियत यूनियन मतलब रशिया से। जब उसकी कंट्री को बहुत ज़्यादा मिलिट्री टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत थी, तब उसको कहाँ से सपोर्ट मिली थी? रशिया से मिली थी। और इंडिया और रशिया के बीच बहुत सारे ऐसे एग्रीमेंट्स हो चुके हैं, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ 2001 में 80 प्लस एग्रीमेंट्स जो थे वो इनके बीच में साइन हो चुके हैं। और कल्चर की अगर बात करें तो बहुत सारी ऐसी फिल्म्स हैं जिनमें और इंडियन कल्चर जो है वो पॉपुलर दिखाया गया है कहाँ के सोवियत यूनियन में। और बहुत सारे इंडियन राइटर्स और आर्टिस्ट जो हैं उन्होंने यूएसएसआर मतलब रशिया में बहुत बार विज़िट भी किया है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and may God bless you.